नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। दोस्तों आज आपके सामने लेकर आया हूं बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, भारत के पड़ोसी देश। भारत के जितने पड़ोसी देश हैं उनके बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, पूरा डिटेल्स के साथ बात करेंगे, ठीक है। इसमें भारत के और उस देश के साथ क्या रिश्ते हैं, क्या-क्या मेन मेन चीज़ें हैं, क्या-क्या घटनाएं हैं, उनको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत ही अच्छी होने वाली है वीडियो, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। ये दोस्तों पेड कंटेंट है, आपको फ्री में दिया जा रहा है यूट्यूब पर, ठीक है। ये पेड कंटेंट है और इसको देने का वहाँ पर विचार नहीं था, लेकिन यूट्यूब पर, यूट्यूब पर भी डिमांड उठी और जैसे कि आपको पता है आप लोग जो डिमांड करते हो उसकी वीडियो आती है, तो इस वजह से यूट्यूब पर भी ये वीडियो आ रही है, वरना ये ज्योग्राफी की वीडियो में आएगी कोर्स में। तो बहुत ही केयरफुली देखिए, ऐसा समझ कर देखिए, आप लोग पेड कंटेंट देख रहे हो, ठीक है। इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। पीडीएफ आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में प्रोवाइड कराई जाएगी, जैसा कि हमारे वीडियो कोर्सेज में प्रोवाइड कराए जाते हैं। हिंदी में भी अलग पीडीएफ और इंग्लिश स्टूडेंट के लिए इंग्लिश पीडीएफ अलग से प्रोवाइड कराई जाती है। कहाँ पर? MJT education ऐप पर। वहीं पर आपको बाकी सभी चीज़ों के वीडियो कोर्सेज वगैरह, ई बुक्स वगैरह सब कुछ मिल जाएंगे। जाइए चेक कीजिए, बहुत सारे मटेरियल आपको मिलेंगे स्टडी से रिलेटेड। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं थल सीमा से लगे पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं भारत के। देखिए थल सीमा से लगे भारत के पड़ोसी देश दोस्तों पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार है, ठीक है। कहाँ कहाँ पर है देख लीजिए, ये रहा भारत का नक्शा, अपना प्यारा भारत। यहाँ पर देखिए नीचे जो श्रीलंका है, अब ये तो दोस्तों थोड़ा सा ये अलग हुआ है, इस वजह से ये स्थल सीमा से जुड़ा नहीं है, इस वजह से श्रीलंका को इंक्लूड नहीं करेंगे। स्थल यानी कि ज़मीनी सीमा से, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे पाकिस्तान, ये देखिए ये थल सीमा से जुड़ा हुआ है, ठीक है। राजस्थान से, गुजरात से, इधर पंजाब, कश्मीर वगैरह से जुड़ा हुआ है, ये थल सीमा लगाता है पाकिस्तान। तो एक देश ये हो गया, इसके बारे में भी हम लोग आगे बात करेंगे। ऊपर यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, थोड़ा सा अफगानिस्तान से भी जुड़ता है, लेकिन अभी चूंकि यहाँ पर देखेंगे तो इतना दूर जो है वो कब्जे में है पाकिस्तान की, इसे पीओके कहते हैं, पीओके कहते हैं, पॉक ऑक्यूपाइड कश्मीर, ठीक है, पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर। इसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इतनी दूरी का जो क्षेत्र है ये सियाचिन है, सियाचिन है और इसको चाइना कब्जा किया हुआ है, ठीक है। तो ये सियाचिन है। अब एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, क्योंकि देखिए मैं सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर एलएसी है, यहाँ पर एलओसी है, ठीक है। एलओसी एलएसी ध्यान रखिएगा, अभी इसके सबके बारे में हम लोग आगे अच्छे से बात करेंगे। पहले अभी देश देख लेते हैं मोटा मोटा किससे किससे जुड़ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों चाइना है। अब यहीं पर पहले तिब्बत हुआ करता था, लेकिन तिब्बत अब चूंकि चाइना कब्जा कर लिया है। कब कब्जा किया था? उन्नीस सौ उनसठ में, 1959 में चाइना कब्जा कर लिया तिब्बत पर, और तब से वो अपना अपना हिस्सा बताता है तिब्बत का, जबकि भारत ये नहीं मानता है, भारत तिब्बत को अलग देश मानता है, ठीक। फिर यहाँ पर आपको नेपाल दिख रहा है, नेपाल के बारे में भी बात करेंगे।
भूटान दिख रहा है, भूटान के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग तिब्बत नहीं चाइना के बारे में बात करेंगे। ओके, चलिए फिलहाल आगे देखते हैं। इसके बाद यहाँ देखिए बांग्लादेश, ये भी थल सीमा जोड़ रहा है भारत के साथ, तो बांग्लादेश के बारे में बात करेंगे। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए, ठीक है, सबसे बड़ी थल सीमा कौन लगाता है, तो दोस्तों सबसे बड़ी थल सीमा बांग्लादेश के साथ ही भारत की लगती है। ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, इसको छोटा देश मत समझिएगा। चलिए इसके बाद इसके बाद यहाँ पर देखिए म्यांमार है, म्यांमार से भी थल सीमा लगती है भारत की। इसके बाद इधर बंगाल की खाड़ी शुरू हो जाती है, तो इधर नीचे के देश तो लगेंगे नहीं, फिलहाल यहाँ कोई देश है नहीं, श्रीलंका ही है, बाकी सब इधर हैं, इंडोनेशिया वगैरह, उसको हम लोग वर्ल्ड मैप में देखेंगे। क्लियर। अब देखिए एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर हम लोग शुरुआत किए हैं भारत के पड़ोसी देश से। ठीक है, पहले थल सीमा से लगे पड़ोसी देश देखेंगे, फिर जल सीमा से लगे पड़ोसी देश देखेंगे, फिर हम लोग पहुँचेंगे एशिया के मैप में, फिर पहुँचेंगे एक एक करके जो भी कॉन्टिनेंट है उसके बारे में जानेंगे। ठीक है, ये ज्योग्राफी की पूरी सीरीज होने वाली। अब मैं ये दावा नहीं कर सकता हूँ कि इसमें से कितना कंटेंट आपको यहाँ पर यूट्यूब में मिलेगा, कितना कंटेंट बाकी पेड कोर्स में मिलेगा, क्योंकि इन सबको बनाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है। तो ये हो सकता है जियोग्राफी के वीडियो कोर्स में आए। ठीक है, बाकी चीज़ें फिलहाल यहाँ पर हम लोग भारत के पड़ोसी देश के बारे में जानेंगे। तो देखिए यहाँ पर सात देश ऐसे हैं जो थल सीमा लगाते हैं। क्लियर। अब चलिए एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान, भारत का दुष्ट पड़ोसी देश पाकिस्तान। देखिए यहाँ पर है मैप में। अच्छा, यहाँ पर थोड़ा सा मैप ये ओल्ड वाला है, इसको ध्यान में मत रखिएगा, ठीक है, क्योंकि अभी वो विकिपीडिया पर वही अवेलेबल है। यहाँ पर आप लोग इसी को मानिएगा, ठीक है। ये मैप जो है ये भारत का मैप है, ऑफिशियल मैप है और लेटेस्ट मैप है। ओके, चलिए तो यहाँ पर इमरान खान देखिए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं, डॉक्टर आरिफ अलवी यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। इस्लामाबाद यहाँ की राजधानी है, पाकिस्तानी रुपया यहाँ की करेंसी है, नेशनल असेंबली यहाँ की संसद है, उर्दू और अंग्रेजी यहाँ की राजभाषा है, कराची यहाँ का सबसे बड़ा नगर है। इतना बेसिक जानकारी क्लियर है। पाकिस्तान भारत से दोस्तों अलग हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में। 1947 को दोस्तों जब अगस्त में, 15 अगस्त में जब भारत को पाकिस्तान अलग किया गया, तब उसी के बीच में भारत और पाकिस्तान को जब अलग किया गया तो दो दिन के बाद ही 17 अगस्त को उन्नीस सौ सैंतालीस को रेड क्लिफ रेखा खींची गई। क्या खींची गई? रेड क्लिफ रेखा। अब देखिए रेड क्लिफ रेखा क्या थी, इसको समझिएगा। एक रेड क्लिफ महाजन थे, ठीक है, डॉक्टर जॉर्ज रेड क्लिफ, जो कि उस टाइम पर थे, उनको जिम्मेदारी दी गई बंटवारे की। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये भारत का नक्शा या कहें कि विश्व का नक्शा उठाया, इसमें से भारत के यहाँ पर ऊपर से उठाया भारत को पुलिस स्टेशन पुलिस स्टेशन जोड़ते चले गए। जितने भी पुलिस स्टेशन पुलिस स्टेशन थे उन सबको जोड़ते चले गए और एक लाइन उनको मिलाने वाली खींच दी। अब यहीं से हो गया विवाद शुरू। ये police station police station map में उठा कर के तो खींच दिए, ग्राउंड लेवल पर देखे है नहीं। अब इसमें क्या हुआ कि जब पुलिस स्टेशन पुलिस स्टेशन जोड़ा गया, बीच में घर द्वार बाग खेत खलिहान सब कुछ था।
तो इसी में किसी का खेत पता लगा कि उसका खेत भारत में है, घर उसका पाकिस्तान हो गया। किसी का पता लगा कि घर उसका, घर का आंगन का आधा हिस्सा घर का पाकिस्तान में है, आधा हिस्सा भारत चला आया। किसी का घर पाकिस्तान चला गया, द्वार भारत चला आया। किसी का घर भारत चला आया, द्वार पाकिस्तान चला गया। तो इस प्रकार से बहुत ज़्यादा विवाद हो गया, क्योंकि ज़बरदस्ती वहाँ पर खाली कराया जाने लगा, ठीक है। तो बहुत सारे विवाद हुए और लाखों लोग, हज़ारों लोगों की हत्याएं भी की गई, ठीक है। और इधर से उधर शिफ्टिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई, उसको हम लोग स्वतंत्रता संग्राम वाली वीडियो में देखेंगे, ठीक है। फिलहाल आ जाते हैं यहाँ पर टॉपिक पर। तो इन दोनों के बीच में कौन सी रेखा खींची गई है? रेड क्लिफ रेखा। अच्छा, अब आप कहोगे क्या भारत और पाकिस्तान के बीच में ही सिर्फ रेड क्लिफ रेखा है? मैं कहूँगा नहीं। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान यहाँ पर तो था, लेकिन इधर बंगाल में भी, बंगाल साइड में भी विवाद चल रहा था। तो बंगाल जो अब बांग्लादेश है, ठीक है, बंगाल से ही अलग हुआ था ये बांग्लादेश जो है, और पश्चिम बंगाल अलग हो गया, पूर्वी बंगाल अलग हो गया, उसे बांग्लादेश बाद में उन्नीस सौ इकहत्तर में एक नया देश बनाया गया, ठीक है, इंदिरा गांधी जी की सरकार में। तो जो ये आज बांग्लादेश है, ये पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था और इस पर पाकिस्तान का ही कब्जा हुआ था। तो उस टाइम पर जब ये बांट रहे थे, जब ये देश को अलग कर रहे थे, रेखा खींच रहे थे, तो ये रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में खींचे ही खींचे। और चूंकि क्योंकि उस टाइम पर भी ये बांग्लादेश जो था ये भी पाकिस्तान का हिस्सा था, तो इसलिए यहाँ की जो रेखा वो है, है इसको भी रेड क्लिफ ही रेखा कहा जाता है। इतना क्लियर होना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान तब यही भी था, ठीक है। अब ये हो गया बांग्लादेश उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद से हुआ। अब देखिए, पाकिस्तान और भारत के बीच में दो ट्रेनें चलाई गई बाद में, समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस। फिलहाल के लिए ये अभी बंद है, लेकिन ये दो ट्रेन का नाम आपको याद रखना है, समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस। क्लियर। भारत से पाकिस्तान के बीच में बहुत आयात निर्यात भी होते हैं, प्याज खरीदा जाता है, भारत खरीदता है, ठीक है, बदले में कपास वगैरह और भी बहुत चीज़ों का निर्यात भी करता है। तो यहाँ पर ये जो डाटा लिखा गया है ये तो लगभग चेंज होता रहता है, बार बार बदलता रहता है, तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको जाने रहिए जानकारी के लिए कि लगभग अमूमन इतना व्यापार होता है, ठीक है। तो इन सबको आपको ध्यान में रखना है, बहुत ज़्यादा इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है इस डाटा को, क्योंकि ये परिवर्तित होते रहते हैं। और क्योंकि पाकिस्तान से भारत के हमेशा बीच में तनाव बना ही रहता है, तो कभी-कभी ट्रेड ख़त्म भी कर दिया जाता है, स्टॉप भी लगा दिया जाता है, ठीक है। तो यही कारण है कि आपको इसको ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, जो याद करना होगा उसको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। एक और पॉइंट, सिंधु नदी जल समझौता, ये भारत और पाकिस्तान के बीच में 19 सितंबर 1960 को हुआ था, सिंधु नदी जल समझौता, ठीक है, ये 1960 को हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, डायरेक्ट पूछा जाता है एग्जाम में, सिंधु नदी जल समझौता कब हुआ था, शिमला समझौता कब हुआ था, तो याद रखिएगा। अगला पॉइंट शिमला समझौता ही हुआ था, उसके बारे में भी हम बात करेंगे।
सिंधु नदी जल समझौते के तहत क्या हुआ कि पांच नदियां थी। देखिए पांच नदियां बहती हैं, इसी वजह से तो पंजाब नाम पड़ा है। पंजाब का पहले नाम था पांचाल। क्या नाम था? पांचाल। तो पांचाल का मतलब होता है पांच चाल, पांच चाल मतलब पांच नदियां, पांच नदियां चलती थी, बहती थी, इस वजह से उसका नाम पंजाब पड़ा, ठीक है। तो अब पांच नदियों में, पांच नदियों में तीन नदी भारत को मिल गई, तीन नदी मिल गई थी पाकिस्तान को। यही था सिंधु नदी जल समझौता। लेकिन इसमें देखा गया कि मैक्सिमम पार्ट जो है ये भारत के हिस्से में था। भारत इसी वजह से इसमें बहुत तनाव भी बना रहता है। सिंधु नदी जल समझौते पर भी मैंने शायद आपको एक वीडियो दी थी, आप देख सकते हैं। इस पर अक्सर तनाव बना रहता है। एक बार भारत अभी एक दो साल हो गए, भारत जब पाकिस्तान के बीच में टेंशन बढ़ी थी तो भारत ने अपना पानी रोक दिया था, ठीक है। तो अक्सर ये तनाव बना रहता है भारत पाकिस्तान के बीच में। भारत इधर से पानी रोक देता है और वहाँ पर भूखमरी जैसे भी चीज़ें आ सकती है, सूखा भी पड़ जाता है कभी-कभी, ठीक है। तो ये सभी बात होता है, क्योंकि कारण ये है कि आप देखेंगे मैप में अगर तो जम्मू कश्मीर के हिस्से से ही होकर के बहती है सिंधु नदी, इधर जम्मू कश्मीर से होकर के निकलती है, ठीक है। अगर आपको अच्छे से जानकारी चाहिए, ट्रिक वाइज चाहिए कौन सी नदियाँ कहाँ बहती हैं, तो इस पर बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैंने बनाई थी, पूरा सीरीज़ स्टार्ट किया था इस पर, ठीक है। आप देख सकते हो सिंधु नदी जल तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र, तीन वीडियो के माध्यम से भारत की नदियों के बारे में बहुत अच्छे से समझाया गया था, तो आप उसको देखिए, वो ज़्यादा बेहतर होगा। सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगी वीडियो। चलिए, तो यहाँ पर इसके बाद उन्नीस सौ इकहत्तर में क्या हुआ? उन्नीस सौ इकहत्तर में आप सबको पता है दोस्तों, भारत पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था। देखिए पहला युद्ध उन्नीस सौ जैसे ही अलग हुआ उसी के दो महीने बाद ही शुरू हो गया था, उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में ही, ठीक है। इसके बाद उन्नीस सौ छाछठ में भारत पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था। फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था युद्ध, ठीक है। उन्नीस सौ इकहत्तर में जो युद्ध हुआ था ये बड़ा युद्ध था। इसमें दोस्तों तिरानबे हज़ार से ज़्यादा सैनिक जो हैं ये घुटनों के बल पर आत्मसमर्पण किए थे भारत के सामने, और तब जा कर के एक नया देश का गठन हुआ। इस देश का नाम पड़ा बांग्लादेश। इसको अभी हम लोग आगे देखेंगे क्योंकि ये भी भारत से बॉर्डर शेयर करता है। इंदिरा गांधी जी का उस समय टर्म चल रहा था, वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया थी, ओके। तो इंदिरा गांधी जी और पाकिस्तान की तरफ से जुल्फ़िकार अली भुट्टो, इन दोनों के बीच में एक समझौता हुआ जिसे शिमला समझौता के नाम से जाना गया। किस नाम से? शिमला समझौता के नाम से। शिमला में एक संधि हुई थी, उस पर हस्ताक्षर हुआ था। इतना क्लियर है। फिर पाकिस्तान नहीं माना, ये उन्नीस सौ निन्यानवे में दोस्तों कारगिल पर अटैक किया था, ठीक है। कारगिल हिल पर कब्जा कर लिया था और कारगिल का युद्ध हुआ, ठीक है। तो भारत, हालांकि भारत के वीरों ने कारगिल से विजय प्राप्ति की और इसी वजह से छब्बीस जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाते हैं हम लोग, ठीक है। तो छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को भारत विजयी हुआ। चलिए, तो ये हुआ भारत और पाकिस्तान के बीच में कुछ युद्ध। इसके बाद दोबारा इसकी हिम्मत नहीं पड़ी सामने से लड़ने की, बस छुप छुप कर वार करता है, आतंकवादियों को भेजता है। और पीओके पर अभी फिलहाल कब्जा है पाकिस्तान का ही, पीओके पर कब्जा पाकिस्तान का ही है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर का फिलहाल बहुत ही जल्द हो सकता है ये भी आ जाए भारत में।
अब अगला देश बात करेंगे। अगला देश है दोस्तों अफगानिस्तान। अफगानिस्तान देखिएगा अगर मैप में आप तो पाकिस्तान के जस्ट बाद अफगानिस्तान ही है, ठीक है। यहाँ पर मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, इस मैप को आप लोग ओरिजिनल मत समझिएगा क्योंकि विकीपीडिया पर अभी ये अवेलेबल है फिलहाल। आप अपने मैप को जानेंगे, ठीक है। विकीपीडिया, ट्विटर वगैरह ये सब बदमाशी कर रहे हैं मैप को लेकर के, लेकिन इनसे कुछ होने वाला है नहीं। अखंड भारत, भारत रहेगा ही। यहाँ पर फिलहाल देखेंगे अगर आप तो अफगानिस्तान है, और अगर मैं आपको इंडिया का मैप दिखाऊं तो देखिए इंडिया के मैप में यहाँ पर थोड़ा सा जो है अफगानिस्तान ये यहाँ पर जुड़ता हुआ है, ठीक है। अफगानिस्तान जब यहाँ से टच करता है, बॉर्डर शेयर करता है भारत से, तो इस रेखा को दोस्तों क्या कहते हैं, डूरंड रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं, डूरंड रेखा कहते हैं, डूरंड रेखा। अच्छा, ये जो रेखा मैं बता रहा हूँ इसका मतलब समझ रहे हो ना, ये जो बॉर्डर होता है इस बॉर्डर को लाइन का नाम दे दिया जाता है, उसी को लाइन को कह रहे हैं रेखा, ठीक है। तो ये डूरंड रेखा है। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है, तब आप बताएंगे डूरंड रेखा। अगर आपसे पूछा जाए पीओके और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है, तब भी आप डूरंड रेखा ही बताएंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया पीओके यहाँ तक का हिस्सा है और इस पर पाकिस्तान का फिलहाल के लिए अभी कब्जा है, ठीक है। तो यहाँ पर डूरंड रेखा है। तो शुरुआत में तो भारत और अफगानिस्तान के ही बीच में था, लेकिन अभी प्रैक्टिकली अगर ग्राउंड लेवल पर बात किया जाए तो पीओके और अफगानिस्तान के बीच में ये डूरंड रेखा है। क्लियर। अफगानिस्तान के बारे में बेसिक्स के बारे में बात करें तो यहाँ के सीईओ हैं, यहाँ पर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होते हैं, देश के भी सीईओ होते हैं, तो वो हैं अब्दुल्ला अब्दुल्ला। अशरफ गनी अहमद जई ये हैं यहाँ के प्रेसिडेंट, ठीक है। काबुल यहाँ की राजधानी है, अफगानी यहाँ की मुद्रा होती है, संसद का नाम होता है सोरा। यहाँ की राजभाषा है फारसी। सबसे बड़ा नगर काबुल ही है। सबसे बड़ा नगर भी दोस्तों क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एसएससी के जो एग्जाम हुए थे उसमें बहुत सारे देशों के नाम, सबसे बड़े नगरों के नाम पूछे गए थे बहुत सारे देशों से, ठीक है। जापान से लेकर के भारत के पड़ोसी देश से तो खास करके पूछे गए थे। बहुत सारे देशों के झंडों की लंबाई वगैरह, अनुपात वगैरह पूछा गया था। हालांकि इस पर भी मैंने आपको एक वीडियो दी थी, आप उसको भी देख सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर अफगानिस्तान ये हो गया। अफगानिस्तान देखिए दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा खास विकसित देश तो नहीं है, गरीब ही देश है, ठीक है। कारण ये है कि यहाँ पर आतंकवादियों को भी, आतंकवादियों का भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर बोला-बाला रहता है, तालिबान वगैरह का कब्जा रहता है, तो अक्सर ये टेंशन में बना रहता है। अमेरिका वगैरह आकर के यहाँ पर अपना सैन्य अड्डा बनाए हुए हैं, ठीक है, आतंकवादियों को ख़त्म करने के लिए। तो बहुत ज़्यादा विकसित देश तो नहीं है फिलहाल, ये भी पड़ोसी देश है भारत का। भारत और अफगानिस्तान के बीच में 1950 के दशक में समझौता शुरू हुआ, संबंध शुरू हुए, स्टार्ट हुए, मैत्री संधि पर हस्ताक्षर हुआ था। मैत्री संधि आपको याद रखना है, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया, जो अभी वर्तमान में पीओके है, भारत का ही हिस्सा है, ये अफगानिस्तान से बॉर्डर शेयर करता है। कितना शेयर करता है? 106 किलोमीटर का। कितना? 106 किलोमीटर का ये बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। और नाम है इस लाइन का डूरंड रेखा। इसको किसने निर्धारित किया था? तो इसे सर हेनरी मॉर्टिमर डूरंड ने, किसे? सर हेनरी मॉर्टिमर डूरंड ने उन्नीस सौ छियानवे में, 1996 में इसको नाम दिया था, ठीक है। ये भारत की सबसे छोटी सीमा रेखा है भारत और किसी देश के बीच में। अब देखिए, भारत और किसी देश के बीच में सबसे छोटी सीमा रेखा ये हो गया। सबसे बड़ी सीमा रेखा किसके बीच में है? बांग्लादेश के बीच में है, ठीक है, अभी आगे आएगा। अफगानिस्तान जो है दोस्तों, ये सार्क का भी देश है, सदस्य देश है। सार्क आप जानते हैं, South Asians Association of Regional Cooperation, जिसे हिंदी में दक्षेस कहा जाता है, दक्षेस कहा जाता है, ठीक है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। तो दक्षेस का हिस्सा ये भी है, ठीक है। तो बस मोटा मोटा बहुत ज़्यादा खास अफगानिस्तान से आपको जानने की ज़रूरत है नहीं, यही सब इतना बेसिक जानिए। इसके बाद बात करते हैं चाइना की। ये ये भी बहुत बड़ा बदमाश देश है चाइना। बीजिंग यहाँ की है राजधानी। 2022 में यहाँ पर होने वाला है शीतकालीन ओलंपिक खेल, ठीक है, शीतकालीन यानी विंटर ओलंपिक 2022 में होगा। अभी वाला जो समर ओलंपिक है ये अगले महीने शुरू होने वाला है, ठीक है, अगले महीने बोले तो 23 जुलाई को, 23 जुलाई शुरू होगा, 8 अगस्त से शुरू होगा। रेनमिनबी या युआन यहाँ की करेंसी है। पीपुल्स कांग्रेस यहाँ की संसद का नाम है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या चाइना का ही है। शी जिनपिंग यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। मंदारिन यहाँ की राजभाषा है और शंघाई है सबसे बड़ा नगर। शंघाई से एक क्वेश्चन आया था अभी करंट अफेयर का, यहाँ पर बहत्तर चार्जिंग पॉइंट्स वाला, बहत्तर चार्जिंग पॉइंट्स वाला सुपर चार्जर स्टेशन स्थापित किया है टेस्ला ने, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा सुपर चार्जिंग स्टेशन है। इसके अलावा चाइना ने दोस्तों अपना सूर्य बना लिया है, कृत्रिम सूर्य बनाया है, ठीक है, जो कि 10 गुना ज़्यादा पावरफुल है एक प्रकार से कहें जो अभी वर्तमान में सूर्य है, ठीक है, इससे। इसके अलावा चाइना दोस्तों ये अपना अपना स्पेस स्टेशन भी बना रहा है, यानी अंतरिक्ष में अपना अड्डा बना रहा है, तो इसके लिए लगातार ये लॉन्च किया करता रहता है। इसके रॉकेट का नाम है लॉन्ग फाइव। लॉन्ग फाइव याद रखिएगा, इसी का लॉन्ग फाइव ए बी सी अलग अलग संस्करण एडिशन इसका लॉन्च होता रहता है, ठीक है, तो इसके रॉकेट का नाम है ये। चाइना दोस्तों कई सेक्टर में ये आगे चलता रहता है और भारत से इसका व्यापार भी सबसे ज़्यादा है। अगर बात करें भारत का किस देश के साथ सबसे बड़ा व्यापार है तो वो है चाइना। भारत और चाइना के बीच में इतना टेंशन चलता रहता है, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी भारत और चाइना के बीच में व्यापार अगर देखा जाए तो दुनिया में सबसे ज़्यादा है, ठीक है, भारत का किसी देश की अपेक्षा। चलिए, तो यहाँ पर चाइना हो गया दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश और इधर इंडिया दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश। इसके बीच में कौन सी रेखा शेयर कर होती है, तो देखिए दोस्तों इसके बीच में भारत और चाइना के बीच में जो रेखा है, जो बॉर्डर लाइन है, उसको कहते हैं मैकमोहन, मैकमोहन रेखा। क्या? मैकमोहन रेखा कहते हैं इसको, नाम याद रखिएगा, ठीक है, मैकमोहन लाइन इसे कहते हैं। भारत और चाइना के बीच में दोस्तों 1950 में ही एक राजनयिक संबंध स्थापित किया गया था और 1950 में जब भारत ने राजनयिक संबंध इससे स्थापित किया पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के साथ, तब भारत बन गया था पहला गैर समाजवादी देश जो इसके साथ संबंध स्थापित किया था 1950 में 1 अप्रैल को, ठीक है। लेकिन चाइना ने दोस्तों बहुत बड़ा धोखा दिया, हिंदू चीनी भाई भाई का नारा दे करके उन्नीस में भारत पर आक्रमण कर दिया और उस टाइम भारत उतना मजबूत नहीं था, भारत बहुत सारी चीज़ों से जूझ रहा था, ठीक है, गरीबी से, और सूखा भी पड़ गया था तो भुखमरी टाइप का भी बहुत राज्यों में चल रहा था। तो उस टाइम पर इन्होंने अटैक कर दिया, चाइना भारत पर अटैक कर दिया और सियाचिन जो अभी भी कब्जे में है इसके, तो उस पर कब्जा कर लिया था, ठीक है। तो भारत युद्ध वहाँ पर हार गया था। एकमात्र ऐसा युद्ध है जिसमें भारत की हार हुई है, बाकी पाकिस्तान को तो हम लोगों ने कई बार पटखनी दी हुई है। तो भारत चाइना से हारा था उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में, ठीक है। तो इसके बाद दोनों देशों के बीच में संबंध गड़बड़ हुए, लेकिन आगे चल करके फिर से सुधार आया और अभी फ़िलहाल बात करें तो अभी फ़िलहाल चाइना और इंडिया के बीच में संबंध लगभग बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है। ये इन केस कहें कि अब भारत का सबसे बड़ा दुश्मन पाकिस्तान नहीं है, भारत का सबसे बड़ा दुश्मन चाइना हो गया है। कारण ये है कि चाइना जो है ये पाकिस्तान को डायरेक्टली सपोर्ट कर रहा है भारत में इनडायरेक्टली अटैक करने के लिए, यानी कि ये पाकिस्तान को सब चीज़ें मुहैया कराता है जिससे पाकिस्तान भारत पर अटैक करे, ठीक है। और ऊपर से अब तो डायरेक्टली खुलकर भी आ रहा है ये, इधर गलवान घाटी अभी आप सुने, इसके बाद इधर अरुणाचल प्रदेश में भी अटैक करता रहता है, ओके। तो यहाँ पर हम लोग, हम लोगों को, पूरे देशवासियों को सबसे बड़ा दुश्मन पाकिस्तान को नहीं, सबसे बड़ा दुश्मन चाइना को मानना चाहिए एक प्रकार से, ठीक है। फिलहाल 2020 में जैसे मैंने आपको बताया, चाइना भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार बन गया है। भारत और चीन के बीच में हैंड इन हैंड नाम का एक युद्ध अभ्यास होता है, इस युद्ध अभ्यास को भी आपको याद रखना है। क्लियर है? चलिए, चाइना दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। भारत की अगर बात करें तो भारत अभी पाँचवें नंबर पर है दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं के मामले में, लेकिन चाइना जो है ये दूसरी सबसे बड़ी है, पहली सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था अमेरिका है। इतना क्लियर है? अब बात करेंगे नेपाल की। भारत का एक और पड़ोसी देश है उत्तर में ही नेपाल। देखिए यहाँ पर नेपाल है, छोटा सा देश है, ठीक है। खड्ग प्रसाद शर्मा ओली या केपी शर्मा ओली, केपी शर्मा ओली जी यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। विद्या देवी भंडारी जी यहाँ की प्रेसिडेंट हैं। काठमांडू यहाँ की राजधानी है, नेपाली रुपया यहाँ की करेंसी है और राष्ट्रीय पंचायत यहाँ की संसद का नाम है। यहाँ की राजभाषा है नेपाली, सबसे बड़ा नगर काठमांडू ही है। देखिए नेपाल और भारत इन दोनों के बीच में रोटी बेटी का रिश्ता माना जाता है। तो यहाँ पर क्योंकि हम लोगों ने वीडियो में बेस यही रखा हुआ है कि भारत और पड़ोसी देशों के बीच में संबंध क्या है, केवल इस पर ज़्यादा फोकस किया जाए, ठीक है। तो इसी को लेकर के चलेंगे। नेपाल के बारे में बात करते हैं तो भारत नेपाल के बीच में मित्रता संधि 1950 के बीच में हुई, ठीक है। दोनों के बीच में संबंध स्थापित हुए और 1950 में ही भारत आज़ाद हुआ था, तो उसके बाद से ही धीरे धीरे संबंध स्थापित होना शुरू हुए थे, ठीक है। क्योंकि उन्नीस सौ पचास के बाद ही तो भारत स्वतंत्र भारत हुआ, इसके पहले तो ब्रिटिश भारत था। नेपाल का क्षेत्रफल दोस्तों एक सौ सैंतालीस हज़ार 181 किलोमीटर स्क्वायर है। यहाँ की जनसंख्या लगभग 29 मिलियन है, जिसमें से लगभग 6 लाख भारतीय ही रहते हैं। नेपाल के बहुत सारे पर्सन भारत में रहते हैं, भारत के बहुत सारे पर्सन नेपाल में रहते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, भारत नेपाल के बीच में रोटी बेटी का रिश्ता है। ओके, हालांकि अभी वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं के पी शर्मा ओली, इन्होंने बहुत सारे विवादित बयान दिए। इन्होंने कहा राम का जन्म अयोध्या में हुआ था, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी ऐसी बोली जो जिस वजह से बहुत मजाक भी इनका उड़ाया गया। लेकिन फ़िलहाल रिश्ता तो कायम है ही, दोनों देशों के बीच में संबंध तो अच्छा ही है ही, ठीक है, कभी युद्ध भी नहीं हुआ। नेपाल भारत के पांच राज्यों से अपना बॉर्डर शेयर करता है, सिक्किम से, पश्चिम बंगाल से, बिहार से, उत्तर प्रदेश से और उत्तराखंड से, ठीक है। टोटल 1870 किलोमीटर की अपनी सीमा साझा करता है भारत से नेपाल। नेपाल तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है एक प्रकार से कहें, ठीक है। तिब्बत से भी बॉर्डर शेयर करता है, हालांकि तिब्बत जो है अब चीन हो गया है, चीन चीन अपना कहता है इसे, कब से कहता है, उन्नीस सौ उनसठ से कहता है, इसको ध्यान रखना है। चलिए अगला देखते हैं। नेपाल का 60% व्यापार जो है, बिजनेस जो है वो भारत के साथ ही होता है और कुल विदेशी निवेश जो है उसका 48% भारत से ही आता है। टोटल इसका एफडीआई जो है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है, वो उसमें 48% इंडिया के द्वारा ही इन्वेस्टमेंट किया जाता है। कारण ये है कि जो बड़े-बड़े देश हैं वो, वो नेपाल में उतना इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं क्योंकि ये उतना ज़्यादा डेवलप है नहीं। नेपाल में ही है दोस्तों माउंट एवरेस्ट, दुनिया की सबसे बड़ी चोटी माउंट एवरेस्ट, जिसे वहाँ पर सागर माथा के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है माउंट एवरेस्ट को, ठीक है। ये नेपाल में ही है, हालांकि बॉर्डर पर है, थोड़ा सा इसका पार्ट इंडिया में भी आता है, थोड़ा सा हिमालय जो पर्वत चोटी है वो थोड़ा सा ही भारत में ही आता है, थोड़ा सा तिब्बत में भी रहता है, लेकिन मैक्सिमम पार्ट जो है वो नेपाल में है, तो नेपाल ही कहा जाता है। पशुपतिनाथ मंदिर नेपाल में ही है, बहुत ही फेमस है। कष्ट मंडप मंदिर भी है, कष्ट मंडप मंदिर भी नेपाल में है और इसी वजह से काठमांडू नाम पड़ा था, ठीक है। उस शहर का नाम काठमांडू कष्ट मंडप मंदिर की वजह से बना था। और नेपाल में ही लुम्बिनी में महात्मा बुद्ध जी का जन्म हुआ था। लुम्बिनी में, नेपाल में है वर्तमान में, यहाँ पर महात्मा बुद्ध जी का जन्म हुआ था, ठीक है। महात्मा बुद्ध जी का जन्म लुम्बिनी में हुआ, इनको ज्ञान प्राप्त हुआ बोध गया बिहार में, और इन्होंने पहला उपदेश दिया था सारनाथ बनारस में, क्लियर। और इनका कुशीनारा में, कुशीनगर में इनका हुआ था महापरिनिर्वाण, ठीक है। दोनों देशों के बीच में हिंदू तथा बौद्ध धर्म को मानने वाले प्रमुख हैं। रामायण सर्किट योजना, रामायण सर्किट योजना ये दोनों देशों के बीच में काफ़ी महत्वपूर्ण योजना है, ठीक है। भारत और नेपाल के रिश्तों को रोटी बेटी का रिश्ता क्यों कहा जाता है, क्या आपको पता है? क्योंकि दोस्तों भारत और नेपाल के बीच में कोई ऐसा बाउंडेशन नहीं है। अगर भारत चाहे भारत के कोई कुछ लोग हैं, अगर वो चाहें कि जाकर नेपाल में शादी करें, नेपाल की बेटी से शादी करें, वहाँ के यहाँ की लड़कियाँ वहाँ के लड़कों से शादी करें, तो पूरी खुली छूट है, कोई दिक्कत नहीं है। इस वजह से रोटी बेटी का रिश्ता माना जाता है, ठीक है। और अगर देखेंगे भी दोस्तों कि बहुत से लोग मैक्सिमम अक्सर आते जाते हैं नेपाल, ठीक है। इसमें किसी भी प्रकार की वीज़ा, पासपोर्ट, इन सब की ज़रूरत नहीं होती है, जैसा कि और देशों के खिलाफ होता है, और देशों से होता है, ठीक है। तो इसी वजह से इसे रोटी बेटी का नाम दिया गया है। अब देखिए, नेपाल और भारत के बीच में अभी एक विवाद भी हुआ था। नेपाल ने तीन, तीन क्षेत्रों को, भारत के तीन क्षेत्रों को अपने नक्शे में बता दिया था। अभी ये 2020 की ही बात है। उत्तराखंड में दोस्तों धारचूला, काला पानी, लिपुलेख दर्रा, इन सबको ये अपने पार्ट में बता दिया था नेपाल, और इसी वजह से दोनों के बीच में रिश्तों में थोड़ा सा खटास आई थी, ठीक है, भारत और नेपाल के मैप को लेकर के। लेकिन फ़िलहाल के लिए अभी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा ये हुआ नहीं है, ठीक है। चलिए, तो फिलहाल भारत जो है सड़क का निर्माण इस पर कर लिया है, भारत का ही कब्जा है। नेपाल का नाम आया दोस्तों तो एक सुगौली संधि आता है। सुगौली संधि ये 1816 में नेपाल और ब्रिटिश भारत के द्वारा युद्ध लड़ा गया था एक, उसके बाद सुगौली संधि हुई थी। तो सुगौली संधि का संबंध किस देश से है अगर पूछा जाए तब आप नेपाल बताएंगे। नेपाल जब भी नाम आता है दोस्तों गोरखा रेजिमेंट्स का नाम आता है। ये गोरखा रेजिमेंट जो होते हैं ये पहाड़ी इलाकों में एक्सपर्ट होते हैं युद्ध लड़ाई में, और यही वजह है कि गोरखा रेजिमेंट जो है ये भारतीय सेना की भी हेल्प करते हैं, बहुत हेल्प करते हैं, ठीक है। भारतीय सेना में भी एक रेजिमेंट है गोरखा रेजिमेंट, इसमें नेपाली की ही भर्ती की जाती है मैक्सिमम, जो उस इलाके में रहते हैं, जो पहाड़ी इलाकों में युद्ध करने में बहुत ज़्यादा सक्षम होते हैं। और पहाड़ी इलाकों में, पर्वतीय इलाकों में युद्ध करने के मामले में दुनिया की सबसे मजबूत मिलिट्री है भारत की, इसको याद रखिएगा, ठीक है। नेपाल और भारत के बीच में दोस्तों सूर्य किरण नाम से एक अभ्यास होता है, इसको याद रखिएगा, सूर्य किरण नाम से अभ्यास होता है। कब से होता है? 2011 से ये होता है सैन्य अभ्यास सूर्य किरण नाम से, प्रत्येक वर्ष आयोजित किया जाता है। ओके, चलिए अब बात करते हैं अगले देश की, भूटान की। भूटान देखिए दुनिया का सबसे गरीब देश, ये छोटा सा देश भूटान, ये रहा भूटान, ठीक है, बहुत ही छोटा देश है। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं इंडिया के मैप में, देखिए यहाँ पर है, देखिए इधर ये सिक्किम से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है, पश्चिम बंगाल से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है, और इधर अरुणाचल प्रदेश से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है, बाकी ऊपर ये चाइना से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है भूटान। ये रहा छोटा सा देश भूटान, ठीक है। और नेपाल तो आप देख ही रहे हैं इधर मैप में, जैसे कि मैंने आपको बताया बॉर्डर शेयर करता है नेपाल। चलिए अब भूटान के बारे में जानते हैं। और भूटान के प्राइम मिनिस्टर हैं लोटे त्शेरिंग, यहाँ के राजा हैं जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक, यहाँ की राजधानी होती है थिम्पू, डुलत्रुम यहाँ की करेंसी है, ठीक है, डुलत्रुम यहाँ की मुद्रा है, ठीक है। तो सोंगड़ू यहाँ की संसद का नाम है और जोंगखा यहाँ की राजभाषा है। थिम्पू ही सबसे बड़ा नगर है भूटान का। भारत और भूटान के बीच में रिलेशन कब एस्टेब्लिश हुए? तो दोस्तों सबसे पहले उन्नीस में स्थापित हुए। इससे पहले भी इंडिया के रिलेशन थे, ऐसी बात नहीं है, लेकिन हालांकि हुआ क्या था, उन्नीस सौ उनचास के बाद से सिक्किम में जो भारत के अधिकारी हुआ करते थे उनसे रिलेशन हुआ करता था, ठीक है, डायरेक्टली भारत से नहीं हुआ था। और आप सबको पता है सिक्किम बाद में खुद ही जुड़ा है भारत भारत में, 1975 में जुड़ा था भारत में, ठीक है। छत्तीसवें संविधान संशोधन के तहत बाईसवां राज्य बना था भारत में सिक्किम, ठीक है। तो सिक्किम में लेकिन जो अधिकारी नियुक्त थे वो उनसे संबंध रखा जाता था। 2013 के बाद से कुछ और भी रिलेशन मजबूत हुए, जब भूटान के नरेश महामहिम जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक को चौंसठवें गणतंत्र दिवस समारोह पर मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया गया था भारत में, ठीक है। चलिए इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब 2014 में बने भारत के प्राइम मिनिस्टर, तब इन्होंने सबसे पहला दौरा भूटान में ही किया था। भूटान देश का दौरा किया, सबसे पहला दौरा इनका यही था, ठीक है। प्रधानमंत्री की पहली विदेश यात्रा भूटान ही थी, इसको याद रखना है आपको। भूटान भूटान की बहुत ज़्यादा सहायता करता है भारत, यहाँ तक कि जानिए वहाँ के जो नाइन्टी परसेंट प्रोजेक्ट्स हैं उस पर उसको भारत ही लगाया, भारतीय कंपनियों के द्वारा ही लगाए गए हैं वहाँ पर, ठीक है। बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, कई पंचवर्षीय योजनाओं में भूटान को शामिल किया गया है। वहाँ के आप रिवर प्रोजेक्ट ले लीजिए, ठीक है, और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं उनको भारतीय कंपनियों के द्वारा ही बनाया गया है। भूटान से भारत की सीमा दोस्तों ये लगती है 699 किलोमीटर की, कितना, 699 किलोमीटर की सीमा लगती है, बॉर्डर लगती है, ठीक है। भारत के सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल, इनकी बॉर्डर लगती है भूटान से। क्लियर। भारत के लगभग साठ हज़ार लोग भूटान में काम करते हैं। अब आप देखिए भारत के साठ हज़ार लोग भूटान में काम करते हैं। क्लियर है। चलिए अब अगला देश देख लेते हैं, बांग्लादेश। बांग्लादेश जैसा कि मैंने आपको बताया ये पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर की जब लड़ाई हुई भारत पाकिस्तान से, तो जब तिरानवे हज़ार से ज़्यादा सैनिक, पाकिस्तानी सैनिक घुटनों के बल बैठे आत्मसमर्पण किए, इसके बाद संधि हुआ, उसके बाद फिर बांग्लादेश का गठन किया गया। किसने किया? उस टाइम पर शेख मुजीबुर रहमान जी हुआ करते थे। शेख मुजीबुर रहमान, जैसे भारत में भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी कहते हैं, ऐसे ही शेख मुजीबुर रहमान जी को दोस्तों वहाँ का राष्ट्रपिता कहा जाता है, ठीक है। शेख मुजीबुर रहमान जी को पहले प्रेसिडेंट ये यही बने थे वहाँ के। अच्छा, शेख मुजीबुर रहमान जी से दोस्तों रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, क्योंकि वो पहले प्रेसिडेंट थे, ठीक है, वहाँ के जन्मदाता कहे जाते हैं। तो शेख मुजीबुर रहमान जी को दोस्तों बंगबंधु की उपाधि मिली, तो बंगबंधु के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इनको शेख मुजीब के नाम से भी जाना जाता है, शेख मुजीब के नाम से। यूनेस्को ने दोस्तों यूनेस्को बंगबंधु पुरस्कार की स्थापना की है, शुरुआत की है, इसको भी आपको याद रखना है। अब्दुल हमीद जी यहाँ के वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं और शेख मुजीबुर रहमान जी की ही बेटी शेख हसीना जी यहाँ की प्राइम मिनिस्टर है। ढाका यहाँ की कैपिटल है, बांग्लादेशी टका यहाँ की मुद्रा है, संसद का नाम है जातीय संसद और यहाँ की राजभाषा है बांग्ला। सबसे बड़ा नगर है ढाका, ठीक है। ये भी सार्क सदस्य देश है, सार्क संगठन का सदस्य देश है ये भी, भारत के साथ, अफगानिस्तान के साथ। क्लियर है। चलिए अब देखिए इससे रिलेटेड भारत से अब क्या-क्या रिलेशन है इसको हम लोग जानेंगे।
देखिए, पहले ये बंगाल का हिस्सा था, बंगाल से अलग हुआ तो पूर्वी बंगाल, पश्चिमी बंगाल अलग अलग हुआ, और जो पूर्वी बंगाल था उस पर पाकिस्तान का कब्जा हुआ तो उसे पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाने लगा। आगे चल कर के उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत से और पूर्वी पाकिस्तान से लड़ाई हुई, फिर बांग्लादेश एक अलग देश बनाया गया, ठीक है। और उसमें शेख मुजीबुर रहमान जी जो हैं, ये उन्होंने भारत का साथ दिया एक प्रकार से, और कर्नल मानेक शाह, मानेक शाह जी का नाम याद रखना है, मानेक शाह यही थे भारत के कर्नल उस टाइम पर, और सैन्य सेना के अध्यक्ष भारतीय सेना के, और इन्हीं के नेतृत्व में भारत ने एक प्रकार से कहें पाकिस्तान पर विजय हासिल की है, ठीक है। तो फिलहाल 1526 से अठारह सौ अट्ठावन तक यहाँ पर मुगलों का शासन हुआ करता था। भारत की सबसे बड़ी थल सीमा दोस्तों बांग्लादेश के साथ ही लगती है, चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लंबी ये बॉर्डर है, ठीक है। ये सारा जो डिटेल है ये आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में प्रोवाइड कराया जाएगा, तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए, इसको अभी पढ़िए मत, मैं जो बोल रहा हूँ उसको सुनते जाइए, ये सब कुछ आपको फ्री में प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है, एप्लीकेशन में मिल जाएगा आपको। तो देखिए चालीस छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लंबी रेखा बॉर्डर जो है भारत की बांग्लादेश से शेयर होती है, और भारत सबसे ज़्यादा सबसे लंबी थल सीमा रेखा इसी के साथ शेयर करता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों भारत और बांग्लादेश के बीच में बहुत सारी नदियां भी बहती हैं। आप सबको पता होना चाहिए जो गंगा नदी बहती है, भारत की सबसे लंबी नदी है, ये बांग्लादेश से ही होकर के जाकर पश्चिम बंगाल, बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। तो ये गंगा की बहुत सारी सहायक नदियाँ भी हैं। तो टोटल चौवन नदियाँ जो हैं ये भारत और बांग्लादेश आपस में शेयर करते हैं, यानी भारत में है और बांग्लादेश में भी ये भी बहती हैं, ठीक है। चौवन नदियाँ, तो ये चौवन नदियों का वाला डाटा आपको याद रखना है, ठीक है। भारत और बांग्लादेश के बीच में दोस्तों कोई टेंशन नहीं है, कोई दबाव नहीं है। भारत और बांग्लादेश के बीच में कई प्रोजेक्ट पर काम होते हैं साथ साथ, ठीक है। भारत का इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है बांग्लादेश में। भारत की कई कंपनियां बांग्लादेश में पावर प्रोजेक्ट से लेकर के वहाँ पर ये river project, hydro power project कई पर हिस्सा बनाए हुए हैं, कई पर वहाँ पर इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं। भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी और बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना जी कई प्रोजेक्ट पर हस्ताक्षर भी किए हुए हैं, ठीक है, कई समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। अभी दोस्तों जब 50 वर्ष इसके आज़ादी के पूरे हुए थे 2021 में ही बांग्लादेश की स्वतंत्रता के, तब 122 सदस्यीय दल ने भारत की परेड में, भारत की बहत्तरवीं गणतंत्र दिवस की परेड में हिस्सा लिया था, ठीक है। तो ये भी आप समझ सकते हैं रिलेशन कितने ज़्यादा अच्छे हैं। और ऐसा ये तीसरी बार हुआ था। इससे पहले 2016 में फ्रांस की सेना और 2017 में संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई की सेना जो है ये भारत की गणतंत्र दिवस में भाग ऑलरेडी ले चुकी थी। ऐसे ही बांग्लादेश की भी सेना ने भाग लिया था। क्लियर? तो ये बांग्लादेश का भारत के साथ संबंध हुआ। अब एक और देश है म्यांमार, इसके बारे में जान लेते हैं। म्यांमार देखिए दोस्तों यहाँ पर है, यहाँ पर देखिए भारत में सबसे पूर्वोत्तर जो राज्य हैं उनसे अपना बॉर्डर शेयर करता है म्यांमार जो है।
म्यांमार की कैपिटल होती है नेपिदा। यहाँ की मुद्रा होती है क्यात या बुर्मिस क्यात। यहाँ की संसद का नाम है पिथु हलोतो। यहाँ की राजभाषा है बर्मी और सबसे बड़ा नगर है यांगून। यहाँ पर आपको किसी की फ़ोटो नहीं दिख रही है, कारण ये है कि यहाँ पर अभी सैन्य शासन लगा हुआ है। यहाँ पर दोस्तों you we mint जो थे वो प्रेसिडेंट थे और आंग सान सूकी जिनको नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है शांति का, वो प्राइम मिनिस्टर थी, या कहें कि हम लोग एक प्रकार से कहते हैं कि मेन वो थी, चीफ थी, ठीक है, जो होता है वहाँ पर राष्ट्र अध्यक्ष कह सकते हैं एक प्रकार से। लेकिन इन दोनों को वहाँ की सेना ने क्या किया, गिरफ्तार कर लिया, गिरफ्तार करके सत्ता गिरा दी और अब सैन्य शासन लगा हुआ है। इस पर भी यूएनओ पर भी विवाद हुआ था, ठीक है, यूएनओ पर ये मुद्दा उठा था, हालांकि भारत ने सपोर्ट नहीं किया, भारत ने किसी को भी वोट करने से मना कर दिया, ठीक है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पर कोई प्रेसिडेंट नहीं है, कोई राष्ट्राध्यक्ष नहीं है, यहाँ पर सैन्य शासन लगा हुआ है। म्यांमार के बारे में अगर बात करें तो उसका पुराना नाम था बर्मा। क्या नाम था? बर्मा नाम था इसका पुराना नाम, ठीक है। और बर्मा का यूज़ दोस्तों सुभाष चंद्र बोस जी ने आज़ादी की लड़ाई में बहुत ज़्यादा किया था, ठीक है, वहाँ पर बेस वगैरह बनाए थे। तो फिलहाल भारत म्यांमार के बारे में बात करें तो सबसे पहले इससे रिलेशन की शुरुआत ऑफिशियल तरीके से उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुई, ठीक है। उन्नीस सौ सतासी में भारत के जो प्राइम मिनिस्टर, तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी जी, उन्होंने दौरा किया था, म्यांमार का दौरा किया हुआ था। म्यांमार दोस्तों इकलौता ऐसा दक्षिण पूर्व एशियाई देश है जो पूर्वोत्तर भारतीय राज्यों के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। और थल सीमा, थल सीमा की यहाँ पर बात हो रही है, थल सीमा टोटल सोलह सौ चौबीस किलोमीटर तक है, ठीक है। भारत की थल सीमा म्यांमार से सोलह सौ चौबीस किलोमीटर लगती है और अगर समुद्री सीमा की बात की जाए तो सात सौ पच्चीस किलोमीटर की समुद्री सीमा भी लगती है म्यांमार के साथ, ठीक है, भारत और म्यांमार के बीच में। म्यांमार में भी बहुत सारी इंडियन कंपनियों ने इन्वेस्टमेंट कर रखा हुआ है कई प्रोजेक्ट पर, ठीक है। ओएनजीसी वगैरह जैसी महारत्न कंपनियां का भी, कंपनियों का भी वहाँ पर इन्वेस्टमेंट है। उन्नीस सौ सत्रह तक बर्मा जो है या म्यांमार जो है ये भारत का ही हिस्सा था, ठीक है, ब्रिटिश राज के टाइम पर, लेकिन ये बाद में अलग हो गया, अलग देश बन गया। तो इस प्रकार से हम लोगों ने देखा कि म्यांमार के साथ भी भारत के अच्छे रिलेशन हैं, काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी है। तो ये तो थे दोस्तों म्यांमार और भारत के साथ रिलेशन। अब सात देशों के साथ, भारत के साथ पड़ोसी देशों के साथ हम लोगों ने रिलेशन देख लिए हैं जो थल सीमा के साथ साझा करते हैं। जल सीमा वाली पर भी वीडियो आएगी जिसमें मालदीव वगैरह आएंगे, ठीक है, मालदीव हुआ, श्रीलंका हुआ, ये सब भी देश आएंगे, उनके बारे में भी हम लोग जानेंगे, जो आसपास के जो दूर दराज के पड़ोसी देश हैं उनको जानेंगे। फिर हम लोग एशियन कॉन्टिनेंट को उठाएंगे और एशिया महाद्वीप के जो देश हैं उनके बारे में मोटी मोटी जानकारी जानेंगे, इतना ज़्यादा डिटेल नहीं जानेंगे लेकिन मोटी मोटी जानकारी जानेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दो, लाइक करके हमारा मनोबल बढ़ाओ, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, शेयर करने से दोस्तों हमारा भी उत्साह बढ़ेगा। और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना क्योंकि आने वाले समय में बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ आने वाली हैं। इसके अलावा अगर आप लास्ट सिक्स मंथ की ई बुक लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो, जनवरी से जून दो हज़ार इक्कीस तक का फुल डिटेल्स के साथ चैप्टर बाई चैप्टर करके आप लोग के लिए ई बुक तैयार किया है मैंने। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं इसमें, एक भी सिंगल क्वेश्चन इसके बाहर से नहीं आने वाला है। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है, तो हिंदी स्टूडेंट हिंदी के स्टूडेंट हिंदी के लिए सकते हैं, इंग्लिश के स्टूडेंट इंग्लिश के लिए सकते हैं।
अभी अगर M J T ten code use करते हो तो 17% का डिस्काउंट भी है, आपको वो भी मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, या फिर आप लोग एम जे टी ऐप से जाकर के इसे परचेज कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप नंबर भी दिया गया है, उससे भी आप संपर्क कर सकते हो। सबसे पसंदीदा वीडियो कोर्स है हिंदी वीडियो कोर्स, आप उसे चेक कर सकते हैं, इसे आप ज़रूर चेक करना एक बार। मात्र 299 में है, लेकिन अगर आप U P S I, P E T, R O A R O, T T E T, लेखपाल इन सब की तैयारी करते हो तो आप 100% स्कोर कर पाओगे। ये बहुत लोगों का पसंदीदा बैच है, आप एक बार जाकर के डेमो क्लास लेकर देखो, ठीक है। तो वीडियो को रखते हैं बस इतना ही। अगर पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर कर दीजिए। मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।